है। और इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। हम गलती क्या करते हैं जब दाल बनाते हैं, जिससे हमारे परिवार के अंदर बच्चों तक में जॉइंट पेन की समस्या पैदा हो चुकी है। तो बस इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ तीन कटोरी पानी। जी हाँ तीन कटोरी पानी। और कुकर में बना के दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि हर घर में अब कुकर के अंदर ही दाल बनती है। नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ी सी डालेंगे इसके अंदर हल्दी, क्योंकि अगर मैं आपको अगर किसी भगोने में या किसी डेगची में बना के दिखाऊँगा तो आप बोलेंगे हमारे पास तो है नहीं, हम कुकर में बनाते हैं। बस हम क्या करते हैं, यहाँ पर इस तरह से नमक वमक जो भी चीज़ डालनी होती है डालते हैं और बस सीटी लगाते हैं, ढक्कन लगा के इस पर सीटी लगाते हैं। नहीं, सीटी नहीं लगानी है यहाँ पर। और हमें क्या करना है, इसके अंदर उबाल लाना है मीडियम फ्लेम के अंदर। ये देखिए, ये झाग बन रहे हैं ना, ये झाग हम कभी भी नहीं निकालते, आप ये नोट करिएगा। पुराने ज़माने में हमारे दादा नानी जो भी दादी नानी जो बनाती थी ना, वो सब के सब इस झाग को निकालते थे। <clears throat> तो ये देखिए उबाल आ चुका है और ये झाग आ चुका है। यही है हमारे बिल्कुल जॉइंट पेन की समस्या का कारण, यही होता है। ये क्या है, यूरिक एसिड। ये यूरिक एसिड बनाता है झाग, इसी से हमारे सारे जॉइंट पेन होते हैं, चाहे गठिया हो, हाथों में हो, पाँव में हो, सारे जॉइंट पेन का जड़ ही ये है। पहले वाले ज़माने में अंदर या आज भी कोई हलवाई पुराना वाला होगा ना, इस झाग को ज़रूर निकालेगा। लेकिन हम क्या करते हैं, कुकर में डालते हैं, सीटी लगाते हैं, ये झाग निकालते नहीं। ये झाग आप निकाल के दोस्तों बना के देखिए, आपके घर में जॉइंट पेन के बच्चों तक की जो समस्या होगी ना, हम कभी पकड़ नहीं पाए थे। मैंने बहुत ट्राई करने के बाद ये इलाज ढूंढ के तब मैंने पकड़ा है, क्योंकि मेरे भी घर में ये प्रॉब्लम हुई थी। तो बस ये सारे झाग हमें निकालने हैं, यही है जॉइंट पेन, क्योंकि इसके अंदर यूरिक एसिड बनता है और यूरिक एसिड ही हमारे शरीर के अंदर जॉइंट पेन की समस्याओं को पैदा करता है। और हम लोग अब झाग निकालते नहीं है, सीटी लगाते हैं, बस खत्म। ये देखिए कितना सारा झाग निकला है इसके अंदर, एक कटोरी दाल के अंदर। सबसे बड़ी बीमारी का इलाज यही है कि यूरिक एसिड जो बनता है वो इस झाग से बनता है, तो इसको निकाल देना है, बिल्कुल निकाल देना है इस झाग को। और झाग को निकालने के बाद अब आप इस तरह से दाल बना के देखिएगा। मीडियम साइज़ का एक मैंने टमाटर लिया है इसके अंदर और बस ये डाल रहा हूँ। कुकर में इसलिए बना के दिखा रहा हूँ मैं। एक हरी मिर्ची ली है मैंने, उसको बारीक चॉप कर लिया है। और बस इसके बाद क्या है, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ये डाल देते हैं इसके अंदर। और भैया अब क्या करेंगे, अब बताऊंगा इसके अंदर मिक्स करने के बाद अब आप सीटी लगाइए। पहले अगर आप सीटी लगा देते तो वो आपको जितना झाग था, जितना यूरिक एसिड था, वो सारा का सारा इसी में मिक्स होता और हम इसी को बना के खा लेते हैं। बस यहीं पर हमारे से होती है गलती और परिवार को हम अपना खुद नुकसान दे रहे हैं। तो बस यहाँ पर लगाते हैं दो सीटी। जी हाँ, दो विसिल लगानी है इसके अंदर हमें। आप चाहें तो तीन भी लगा सकते हैं, लेकिन दो विसिल के अंदर दाल आराम से पक जाती है। <clears throat> दो विसिल लगा लें, जब पूरी पूरी भाप निकल जाए तब इसको खोलिए आप। तो मैंने आपको बताया ना दोस्तों कि ये गलती करते हैं। और आपने देखा होगा कई बार दाल अपन बनाते हैं, खाते हैं तो सुबह गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी हो जाती है, पेट भारी हो जाता है, वो सब उसी वजह से होता है। इस तरह से आप बना के देखिए, आपको दाल इतनी हल्की।